उधम सिंह नगर के खटीमा में रामलीला मैदान पर बने बंगाली समाज के गोविंद मंदिर को वन विभाग की टीम ने अतिक्रमण हटाओ अभियान के तहत तोड़ दिया है, जिसके बाद से बंगाली समाज की महिलाएँ प्रशासन के खिलाफ आक्रोशित हैं। बता दें कि ये वही मंदिर है जहाँ मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने अपने पहले कार्यकाल के दौरान एक लाख रुपए की राशि देकर मंदिर का सौंदर्यकरण करवाया था। तो वहीं अब धामी सरकार के दूसरे कार्यकाल में उसे तोड़ दिया गया। वन विभाग की टीम ने सरकारी जमीन पर जबरन कब्जा करने के आरोप में बिना किसी नोटिस दिए मंदिर को तोड़कर यहां से हटा दिया है, जिससे बंगाली समाज की महिलाओं में आक्रोश है। महिलाओं ने वन विभाग की कार्रवाई के बाद सड़क जाम कर प्रदर्शन किया। साथ ही SDM ने मुलाकात कर दोबारा मंदिर बनवाने की मांग की। समाज की महिलाओं और पुरुषों का कहना है कि वो पिछले पंद्रह सालों से यहाँ पूजा करते थे। हर साल तीन दिनों को यहाँ भंडारा लगाया जाता है। कभी किसी ने कोई एक्शन नहीं लिया और अब अचानक बिना किसी नोटिस के मंदिर तोड़कर उनकी आस्था के साथ खिलवाड़ किया गया। बंगाली समाज की महिलाएँ और पुरुष उस स्थान पर दोबारा मंदिर बनाने की मांग कर रहे हैं।
हम लोग यहाँ पे सरकारी ज़मीन में रहते हैं, ये तो सभी को पता है। वहाँ हम लोग पूजा करते हैं। तीन दिन का हमारा चौबीस घंटे का भंडारा होता है और आज से नहीं पंद्रह साल हो गए हैं। SDM कोर्ट से हमें परमिशन लेते हैं, तब हम करते हैं। वो हम पूजा करके हट आज कई दिन हुआ है हमें, हाँ दो दिन हुए।
दो दिन हुए।
बस इस दो दिन के अंदर ये हुआ है।
मंदिर वो
तो क्या हुआ वहाँ पर?
ये हम लोग कोई जान थे नहीं, अचानक वन विभाग वाले गए और वो हमारे मंदिर तोड़ के वो लेके चले आए।
तो आप तहसील में आए हैं, क्या मांग करना चाहते हैं?
हम यही मांग करना चाहते हैं कि हमारी मंदिर हमें मिली मिलना चाहिए।
पिछले पंद्रह साल से लगभग हम लोग पूजा करते हुए आ रहे हैं। तो उस मंदिर को कहते हैं आज बिना सूचना दिए ही जंगलात वाले तोड़ दिए हैं। तो उसकी आ, मांग लेकर हमें यहाँ SDM साहब के पास आए हैं।
ठीक है, क्या चाहते हैं आपको?
हम चाहते हैं कि वो जो मंदिर टूटा है वो फिर से बने और हम लोग हर साल पूजा करते हैं वहाँ वही चलते रहे।
तो मंदिर ही हटाया या कुछ और भी हटाया?
नहीं, कुछ और नहीं हटाया, वो बस मंदिर ही हटाया। आप आपके पास मैं फ़ोटो भेजूंगा, जो मंदिर है वो मैं दिखा दूंगा जो मंदिर है।
पूर्व सूचना दी गई थी उसको हटाने की वन विभाग द्वारा।
ये पक्षपात किया गया है और ये सूचना पहले आज कोई सूचना नहीं मिली हमें कि इसके तोड़ना है करके, ऐसा कोई सूचना नहीं मिली है।
आज हम लोगों ने SDM साहब का इसलिए घेराव किया है कि अगर सरकारी भूमि पे मंदिर या मस्जिद गुरुद्वारे बने हुए हैं तो सबसे पहले तो इनको नोटिस देना चाहिए था। इसी तरह बगुलिया में जो एक मंदिर बना हुआ, क्या सबसे पहले उसका अतिक्रमण हटाने के लिए सरकार ने बोला है इनको? सारे में सारे विवादित अगर है या कोई भी सरकारी भूमि पे बना है तो सबके लिए एक ही लॉ पास होना चाहिए, ना कि गरीब तबके के मंदिर को जहाँ भी तीन दिन के लिए पूजा करनी थी इनको इनको पहले चेतावनी नहीं दी गई और वहाँ पे वन विभाग के द्वारा जाकर मंदिर को तोड़ फोड़ करके हटा दिया गया है।
तो आपने भी प्रशासन को अपनी मांग भी रखी है, क्या मांग रखी है, क्या करना
हम लोगों ने ये मांग, अगर सरकार में अगर ऐसा कुछ आया हुआ है कि मंदिर मस्जिद सब हटाने, तो पहले हमें वो जियो दिखाया जाए और उसके बाद दिखाया जाए कि वन विभाग वालों को किसने अनुमति दी थी तोड़ने की।
वहीं मंदिर तोड़े जाने से नाराज बंगाली समाज की महिलाओं ने खटीमा तहसील परिसर पहुंचकर SDM का भी घेराव किया और वन विभाग की कार्रवाई को पक्षपातपूर्ण बताते हुए न्याय की गुहार लगाई, जिसके बाद SDM रणधीर विश्नोई खुद महिलाओं से बातचीत करने उनके बीच पहुँचे और महिलाओं की बातें सुनने के बाद मामले की जांच के बाद उचित कार्रवाई का आश्वासन दिया।
अभी मेरे संज्ञान में अभी भी आया है, मैं वन विभाग वालों से जांच करवाऊंगा, उनसे पूछूंगा कि किस तरह ये मंदिर तोड़ा गया है। माननीय कोर्ट का आदेश ये है कि जो भी सरकारी भूमि में कोई भी धार्मिक स्थल हो, चाहे मंदिर हो, मस्जिद हो, गुरुद्वारा हो या चर्च हो, उनको तोड़ने के आदेश हैं क्योंकि सरकारी भूमि पर बने हैं। अगर उसका पालन किया जा रहा है तो सभी ऐसे जो धार्मिक स्थल जो सरकारी भूमि में उनको तोड़ना तोड़ना चाहिए था।
सर पहले नोटिस देना चाहिए।
नोटिस दिया जाएगा और उनको यह मौका दिया जाएगा कि वहाँ के मंदिर का सामान को हटा लिया जाए। मैं इसमें जाँच करूँगा, जाँच के बाद इसमें कार्रवाई की जाएगी।
बहरहाल वन विभाग ने बंगाली समाज की आस्था के केंद्र को ध्वस्त करते हुए अपनी कार्रवाई को पूरा कर लिया है। वहीं दूसरी तरफ बंगाली समाज इसे पक्षपात बता रहे हैं। महिलाओं का कहना है कि अगर सरकारी जमीन पर बने मंदिर को तोड़ा गया तो फिर अन्य जगहों पर सरकारी भूमि पर जो धार्मिक स्थल बने हुए हैं उन्हें क्यों नहीं तोड़ा गया। Punjab Kesari टीवी के लिए उधम सिंह नगर से निजामुद्दीन शेख की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।